Dosto, क्या आप लोग जानना चाहते हैं lado lakshmi yojana kya hai और इसमें आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कौन-कौन से स्टेट के लिए है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आप लोग सब कुछ जानना चाहते हैं। और जो महीने का इक्कीस रुपये मिलता है ये आपको कैसे मिलेगा, आज की इस वीडियो में सब कुछ आपको बताऊंगा। अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं ये क्या है, कैसे अप्लाई करना है, तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और यहाँ पे आपको comment कर देना है कि आप लोग कौन सी स्टेट से ये वीडियो को देख रहे हैं। अब आपको बता देता हूँ कि lado lakshmi yojana kya hai. तो यहाँ पे आप लोग पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। lado lakshmi yojana haryana सरकार के द्वारा प्रदेश की महिलाओं के लिए शुरू की गई एक योजना है, जिसके माध्यम से प्रदेश के गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही महिला को इक्कीस रुपए की आर्थिक सहायता प्रत्येक माह प्रदान की जाएगी। इस योजना को शुरू करने की घोषणा haryana की भारतीय जनता पार्टी सरकार ने की है। योजना के माध्यम से प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता राशि लाभार्थी महिला के बैंक खाते में सीधा भेजी जाएगी। योजना का लाभ लेने के लिए महिला को सबसे पहले यहाँ पे आवेदन करना होगा। आप लोग जानना चाहते हैं क्या क्या यहाँ पे क्राइटेरिया है, कैसे आवेदन करना है, और सबसे पहले बता देता हूँ इनका उद्देश्य क्या है। तो haryana सरकार के द्वारा इस योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य प्रदेश की आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं को सहायता राशि प्रदान करके सशक्त एवं आत्मनिर्भर बनाना है। योजना के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता राशि का इस्तेमाल कर महिलाएं अपना कुछ रोजगार शुरू कर पाएंगे, जिससे कि वो अपने खर्चे के लिए किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहेंगी। इस योजना का शुरू करने का मुख्य उद्देश्य है कि प्रदेश की उन महिलाओं को लाभ पहुंचाना है जो किसी प्रकार की नौकरी इत्यादि नहीं कर रही हैं, बल्कि घर रहकर ही अपना घर संभाल रही हैं। ऐसी महिलाओं को लाभ प्राप्त होने के बाद वो घर बैठे ही अपना कुछ रोजगार शुरू कर पाएंगी और आर्थिक सामाजिक रूप से सशक्त हो पाएंगी। अब आप लोग जानना चाहते हैं इसमें क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन से लोग पात्र होंगे, तो सबसे पहले आपको इसके बारे में बताता हूँ। इस योजना के लिए आवेदन केवल haryana के मूल निवासी महिला ही कर सकती हैं। आवेदक महिला के परिवार की सालाना आय सरकार द्वारा निर्धारित आय सीमा के भीतर होनी चाहिए। अब आप लोग जानना चाहते हैं इसमें उम्र सीमा क्या है, तो यहाँ पे आवेदक महिला की आयु अठारह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आवेदक महिला इस प्रकार किसी अन्य योजना का लाभ ले रही हैं तो वह इस योजना के आवेदन के लिए पात्र नहीं होंगी। तो यहाँ पे यह भी एक क्राइटेरिया है, केवल haryana की महिलाएं ही इस योजना के लिए आवेदन कर सकती हैं। अगर और आप लोग किसी स्टेट से हैं तो आपके लिए ये योजना नहीं है, अदर स्टेट के लिए अलग योजना है। महिला के परिवार में कोई सदस्य सरकारी नौकरी पर नहीं होना चाहिए, यह भी इनकी एक क्राइटेरिया है। महिला के परिवार का सदस्य आयकर दाता नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे इनकी ये क्राइटेरिया है, तभी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। जो यहाँ पे क्राइटेरिया बताया गया है, अगर इसको आप लोग फॉलो करते हैं। अब आप लोग जानना चाहते हैं यहाँ पे हमें डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे, तो haryana निवासी प्रमाण पत्र, आपस निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, बैंक खाता आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर आपको चाहिए, आधार कार्ड आपको चाहिए, परिवार पहचान पत्र आपको चाहिए, आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी चाहिए, आय प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो बनवा लेना है, शैक्षिक योग्यता संबंधित दस्तावेज, ये आपके पास इतने डॉक्यूमेंट होंगे तभी आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। अब जैसे आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं, आप लोग जानना चाहते हैं हम इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले haryana lado lakshmi yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना होगा। फिर आपको होम पेज पर ही lado lakshmi yojana के रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई का ऑप्शन आपको नज़र आएगा, आपको वहां पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको फॉर्म ओपन हो जाएगा, वहां पर आपको जानकारी दी जाएगी और वहां पे आपको ये सब कुछ फिल करना है। दोस्तों यहाँ पे लेकिन ये जो, जो बता रहा है अभी यहाँ पे इनका ऑफिशियल पोर्टल लॉन्च नहीं हुआ है, बहुत जल्दी यहाँ पे लॉन्च होने वाला है। और जैसे ऑनलाइन करना चाहते हैं, जब इनका ऑफिशियल पोर्टल लॉन्च हो जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। हो सकता है आजकल में कभी भी लॉन्च हो सकता है, जैसे लॉन्च होगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करना है। फिर जो जो वहाँ पे डिटेल मांगे आपको सब कुछ फिल करके आपको अप्लाई कर देना है। अब जैसे आप लोग ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको ऑफलाइन आवेदन करने के लिए इसके लिए सबसे पहले आपको lado lakshmi yojana का आवेदन फॉर्म आपको डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आपको नज़दीकी महिला एवं विकास विभाग के ऑफिस में चले जाना है। फिर आपको अगर आपने आवेदन फॉर्म डाउनलोड नहीं किया है तो यहाँ ऑफिस से आवेदन फॉर्म ले लेना है। इसके बाद अब आवेदन फॉर्म में पूछे गए सभी जानकारी को सही से दर्ज करके साथ में दस्तावेज की कॉपी को संलग्न कर लेना है। इसके बाद इन सभी डॉक्यूमेंट को संबंधित कार्यालय के अफसर को जमा करा देना है। फॉर्म जमा होने के बाद आपको एक रसीद दी जाएगी जिसको आपको संभाल के रख लेना है। तो यहाँ पे आपको ऑफलाइन के बता दिया हूँ कि आप लोग ऑफलाइन कैसे आवेदन कर पाएंगे और ऑनलाइन कैसे कर पाएंगे, वो भी आपको बता दिया हूँ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे। फिर भी अगर कुछ क्वेश्चन कुछ कंफ्यूजन है तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं।